Hello friend, welcome back to my YouTube channel. Friends, बहुत ही बड़ी अपडेट आई है। छत्तीसगढ़ पुलिस आरक्षक भर्ती, कांस्टेबल भर्ती जो है वो ओपन हो चुकी है। इसकी पूरी डिटेल्स आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि कितने पद हैं, फिजिकल कैसे होता है, कौन-कौन से इवेंट होते हैं, कितना वेतन मान है इसका, कितने रुपए आपको स्टार्टिंग में मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं फ्रेंड्स, ये फर्जी न्यूज़ नहीं है। आप Chhattisgarh C G police government dot in की वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको ये दिख जाएगा। तो ये कोई फर्जी न्यूज़ नहीं है। इसमें आवेदन ऑनलाइन भरने की तिथि कब है, तो बीस अगस्त ए सॉरी बीस अक्टूबर बीस अक्टूबर के ऑनलाइन भरने की तिथि है। और ऑनलाइन की अंतिम तिथि जो है वह तीस नवंबर के है। कब है? तीस नवंबर। सामान्य वर्ग वाले और अन्य पिछड़ा वर्ग वाले लोगों के लिए दो सौ रुपया फीस होगा और एस टी एस सी के लिए क्या होगा, एक सौ एक सौ पच्चीस रुपया फीस होगा। अब इसके टोटल पद देखते हैं तो टोटल पद इसका है फ्रेंड पाँच हज़ार नौ सौ उनसठ, यानी उनसठ उनसठ। टोटल पद कितना है? पाँच हज़ार नौ सौ उनसठ है। लगभग छः हज़ार पद मान लीजिएगा, बहुत पद है फ्रेंड, छः हज़ार पद। अब इसमें देखते हैं कि इसकी शैक्षणिक योग्यता कितनी है। तो सामान्य वर्ग और ओबीसी के लिए इसकी शैक्षणिक योग्यता क्या बोलते हैं, और एस एससी के लिए यानी अनुसूचित जाति के लिए दसवीं पास है और अनुसूचित जनजाति के लिए आठवीं पास है। अनुसूचित जनजाति के लिए क्या है, आठवीं पास है। तो इसमें पद लोगों को देख लेते हैं फ्रेंड। मैं पूरे पद का विवरण नहीं दूंगा, मैं अपने telegram link में इसका pdf डाल चुका हूँ, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। तो रायपुर में इसके पाँच सौ चौवन पद हैं, बलौदा बाजार में तिरानवे पद है, धमतरी में एक सौ छः पद है, गरियाबंद में एक सौ अस्सी पद है, महासमुंद में छियासी पद है, पीटीएस माना दस, रेल रायपुर एक सौ आठ और नेताजी सुभाष चंद्र पुलिस एकेडमी चंदखुरी का सत्रह पद है। ऐसे करके विभिन्न अलग अलग पद है। इसको आप pdf में जाके देख सकते हैं, तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अब इसके देखते हैं वेतन। तो वेतन जो है उन्नीस हज़ार पाँच सौ जो है स्टार्टिंग पेमेंट है, उन्नीस हज़ार पाँच सौ स्टार्टिंग पेमेंट है। उसके बाद इसमें जो भत्ता लोग रहता है वो अलग अलग रहेगा, जैसे डीए हो गया, एचआरए हो गया। आप बोलेंगे डीए यानी महंगाई भत्ता होता है, एचआरए यानी क्या होता है, होम अलाउंस होता है। ये सब अलग अलग भत्ते होते हैं इसके। अब इसमें अपन देखते हैं कि आयु सीमा, तो आयु सीमा कितने, एक जनवरी 2023 के 18 वर्ष से कम और 28 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। 18 वर्ष से कम और 28 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। एस टी, एस सी और ओबीसी के लिए जो उम्मीदवार है पाँच वर्ष तक के छूट प्रदान की जाएगी। तो टोटल कितना हो जाएगा, तैंतीस वर्ष हो जाएगा एस टी, एस सी और ओबीसी के लिए पाँच वर्ष की छूट प्रदान की जाएगी एस टी, एस सी और ओबीसी के लिए।
और महिला लोगों के लिए क्या है, जो छत्तीसगढ़ शासन सामान्य प्रशासन विभाग के दिनांक इतना इतना के अनुसार केवल छत्तीसगढ़ राज्य की स्थानीय निवासी महिलाओं के लिए उच्चतर आयु दस वर्ष तक के शिथिलनी होगी। कितने? दस वर्ष तक के शिथिलनी होगी। चलिए इसका शैक्षणिक अर्हता भी बता देता हूँ आपको। दसवीं प्लस टू प्रणाली के अंतर्गत इसमें क्या है, टेन प्लस टू प्रणाली के अंतर्गत इसमें दसवीं कक्षा अथवा हायर सेकेंडरी अथवा समकक्ष परीक्षा, ठीक है। तो और ये क्या बोलते हैं, यानी दसवीं पास वाले इसमें भर सकते हैं। उसके बाद जनजाति, केवल अनुसूचित जनजाति के लिए आठवीं है, अनुसूचित जनजाति के लिए आठवीं है, जैसे मैंने पहले बता चुका है। और नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में नक्सल पीड़ित परिवार, राहत शिविरों में निवासरत परिवार से संबंधित सभी श्रेणी के अभ्यर्थी पाँचवीं कक्षा उत्तीर्ण होंगे। यानी नक्सल नक्सल जिले के अंतर्गत जितने भी क्षेत्र आएंगे, नक्सल प्रभावित क्षेत्र, वे पाँचवीं कक्षा के लिए पाँचवीं कक्षा उत्तीर्ण होंगे। जैसे कि अपना राजनांदगांव के कुछ एरिया हो गए, बस्तर के सभी ज़िले हो गए, सात ज़िले, ये सब जो है वो भी पात्र होंगे। अब शैक्षणिक अर्हता हो गया, अब शारीरिक अर्हता देखते हैं। शारीरिक अर्हता में क्या है फ्रेंड कि इसमें मैं फिजिकल के बारे में भी बताऊंगा आपको लास्ट में, कितना फिजिकल क्या क्या होगा, कैसे होगा। तो सामान्य जा, जाति यानी क्या बोलते हैं, सामान्य जाति वाले पुरुष हो गया, एससी और ओबीसी, एससी ओबीसी और जनरल कैटेगरी के पुरुष के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर उनकी हाइट होना चाहिए। आ, उनका सीना जो है वो इक्यासी सेंटीमीटर बिना फुलाए और छियासी सेंटीमीटर फुलाए होना चाहिए। महिला अभ्यर्थी के लिए एक सौ अंठावन सेंटीमीटर होना चाहिए, महिला अभ्यर्थी के लिए एक सौ अंठावन सेंटीमीटर। अनुसूचित जाति यानी एसटी कैटेगरी के लिए एक सौ अंठावन है, छिहत्तर बिना फुलाए, इक्यासी सेंटीमीटर फुलाए हुए और एक सौ अंठावन सेंटीमीटर महिलाओं के लिए होना चाहिए। अब उसके बाद देखते हैं कि बस्तर सरगुजा संभाग जिले जशपुर सहित के अनुसूचित जनजाति वर्ग के अभ्यर्थी, यानी बस्तर सरगुजा संभाग जिले के जशपुर के सहित अनुसूचित जनजाति वर्ग के अभ्यर्थी को एक सौ तिरपन सेंटीमीटर उनकी हाइट होना चाहिए, छिहत्तर सेंटीमीटर उनका चेस्ट होना चाहिए और इक्यासी सेंटीमीटर बिना फुलाए, ए सॉरी फुला के होना चाहिए। और महिलाओं के लिए एक सौ तिरपन सेंटीमीटर, महिलाओं के लिए क्या है, एक सौ तिरपन सेंटीमीटर है। सीना फुलाने और बिना फुलाने में कम से कम पाँच सेंटीमीटर का अंतर होना आवश्यक है। महिला अभ्यर्थी इस शारीरिक अर्हता से मुक्त होगी। महिला अभ्यर्थी के लिए ये यह महिला अभ्यर्थी के लिए यह जो शारीरिक अर्हता है उससे छूट दी जाएगी, ठीक है। अब इसमें चयन प्रक्रिया में देखते हैं।
चयन प्रक्रिया में, चयन प्रक्रिया में विभिन्न चरणों को संपादित की जाएगी। इसमें सौ मीटर, देखिए इसमें पांच इवेंट होते हैं, मैं आपको बता देता हूं कि पहले सौ नंबर के होते हैं पांच इवेंट। इसमें गोला फेंक होगा, गोला फेंक होगा, सौ मीटर दौड़ होगा, आठ सौ मीटर दौड़ होगा, लंबी कूद होगी और ऊंची कूद होगी। ठीक है, अब उसके बाद लिखित परीक्षा सौ नंबर के होंगे, जिसमें सामान्य बुद्धि यानी जीके, सामान्य ज्ञान यानी जीके, बुद्धि क्षमता यानी रीजनिंग, विश्लेषण और अंक गणित यानी क्या होगा, गणित के गणित का क्वेश्चन आएंगे। आरक्षक चालक यानी जो ड्राइवर हो गया और आरक्षक ट्रेड के दस्तावेज जांच ले। ट्रेड यानी क्या होता है, जैसे धोबी हो गया, नाई हो गया और विभिन्न ट्रेड के अंतर्गत आते हैं। शारीरिक नापजोख, शारीरिक दक्षता, पुरुष अभ्यर्थी के लिए 1500 मीटर की दौड़, तो इनके लिए 1500 मीटर की दौड़ 5:40 में होगी और महिला अभ्यर्थी के लिए 800 मीटर की दौड़ जो है होगी, जिसमें लिखित परीक्षा 100 अंश के साथ साथ ट्रेड टेस्ट भी होगा, 25 अंक के होंगे। ट्रेड टेस्ट क्या होगा, 25 अंक का होगा। अब इसमें देख लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेल कूद में प्रवीणता व एन सी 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 प्रमाण पत्र धारकों के लिए क्या होगा, उसके लिए पाँच पाँच अंक, अधिकतम दस अंक बोनस के रूप में दिए जाएंगे। ठीक है, यानी जैसे कि पाँच अंक आप नेशनल खेले हो राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, है ना, प्रवीणता सूची, और उसके बाद पाँच अंश एन सी सी प्रमाण पत्र है आपके पास, तो दोनों को मिला के टोटल आपको दस अंक मिलेंगे। ठीक है, अब इसमें देख लेते हैं कि आ, मैं पांचों इवेंट में बता देता हूं कि आपको आ, सभी इवेंट का कितना कितना नंबर मिलेगा, कैसे मिलेगा। तो सबसे पहले अपन देख लेते हैं कि ऊंची कूद, ऊंची कूद का जो स्टार्टिंग होता है फ्रेंड, वो 130 सेंटीमीटर से स्टार्टिंग होगा। 130 सेंटीमीटर में आपको सात नंबर मिलेंगे। उसके बाद 135 सेंटीमीटर में आपको ऊंची कूद का बता रहा हूँ, 135 सेंटीमीटर में आपको 14 नंबर मिलेंगे। 140, हाँ, एक सौ, सॉरी, एक सौ पैंतीस में आपको कितना ग्यारह नंबर मिलता है, एक सौ पैंतीस में ग्यारह नंबर मिलेगा आपको। और एक सौ चालीस में चौदह नंबर मिलेगा, एक सौ चालीस में चौदह, एक सौ पैंतालीस में आपको सत्रह नंबर, सत्रह नंबर और एक सौ पचास सेंटीमीटर में पूरा नंबर मिलेगा। एक सौ पचास सेंटीमीटर में पूरा नंबर मिलता है। लंबी कूद का बता देता हूँ, लंबी कूद में क्या है, तीन, तीन दशमलव पचहत्तर मीटर में, तीन दशमलव पचहत्तर मीटर में यानी तीन मीटर पचहत्तर सेंटीमीटर में आपको कितने नंबर मिलेंगे, वहाँ से स्टार्टिंग नंबर होंगे सात नंबर। उसके बाद चार पच्चीस में आपको, चार पच्चीस में आपको कितना नंबर मिलेंगे, उसमें ग्यारह नंबर मिलेंगे। चार पचहत्तर में, चार पचहत्तर में आपको ग्यारह के बाद चौदह नंबर मिलेंगे। और पाँच पच्चीस में आपको, पाँच पच्चीस में कितना मिलेंगे, पाँच पच्चीस में आपको सत्रह नंबर और साढ़े पाँच मीटर में आपको साढ़े पाँच मीटर में आपको पूरा बीस नंबर मिलेंगे। ठीक है, उसके बाद 800 मीटर दौड़ बता देता हूँ फ्रेंड। 800 मीटर दौड़ में क्या है, तीन मिनट तक के आप दौड़ेंगे तो आपको सात नंबर मिलेगा, ढाई मिनट से पहले दौड़ेंगे आपको चौदह नंबर मिलेगा और दो मिनट से पहले दौड़ेंगे तो आपको पूरा बीस नंबर मिलेगा। इसके बाद अपन आ जाते हैं गोला फेंक। तो गोला फेंक में पाँच मीटर से स्टार्टिंग में आपको कितना नंबर मिलेगा, पाँच मीटर में आपको सात नंबर मिलेगा, छः मीटर में ग्यारह नंबर मिलेगा, सात मीटर में चौदह नंबर मिलेगा, आठ मीटर में सत्रह नंबर मिलेगा और नौ मीटर में टोटल टोटल बीस नंबर मिलेगा। अब उसके बाद आते हैं अपना सौ मीटर दौड़ में। तो सौ मीटर दौड़ में बारह सेकंड से पहले दौड़ेंगे तो आपको क्या बोलते हैं, बारह सेकंड से पहले दौड़ेंगे तो आपको पूरा बीस नंबर मिलेगा, चौदह सेकंड तक के दौड़ेंगे तो चौदह नंबर मिलेगा और सोलह सेकंड तक के दौड़ेंगे तो सात नंबर मिलेगा। ठीक है, अभी ये मैं पांचों इवेंट बता दिया, गोला फेंक बता दिया, लंबी कूद बता दिया, ऊंची कूद बता दिया, उसके बाद सौ मीटर और आठ सौ मीटर दौड़, ये पूरे फिजिकल के बारे में बता दिया हूँ फ्रेंड। और भी इसका लास्ट में पंद्रह पंद्रह किलोमीटर दौड़ होता है, लेकिन इसमें अभी तक के आ, प्रकाशित हुआ नहीं है, ये सिर्फ क्वालिफाइड दौड़ होती है। तो अगर इसकी और कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगा तो आपको वीडियो के माध्यम से मैं ज़रूर बताऊंगा। आप कमेंट से पूछ सकते हैं, आपका कोई भी कन्फ्यूज़न होगा मैं ज़रूर आपके मैं कमेंट में जवाब दूंगा। तो थैंक यू फ्रेंड, धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। धन्यवाद, जय हिंद फ्रेंड।